सो हेलो बुल्स, स्वागत है आपका Future Bulls में। आज 17 जनवरी को मेट्रो ब्रांड ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस किए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी ने कोई डिविडेंड दिया है या नहीं। यहाँ देख सकते हैं थर्ड पॉइंट में कंपनी ने ढाई रुपीस पर शेयर का इंटरिम डिविडेंड दिया, जिसकी रिकॉर्ड डेट 27 जनवरी तक है। तो हम बढ़ते हैं अब कंसोलिडेट रिजल्ट की तरफ। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कंसोलिडेट रिजल्ट पे हम आ चुके हैं, जो कि रुपीज़ इन करोड़्स में है। टोटल रेवेन्यू की बात की जाए तो क्वार्टर एंड क्वार्टर इस क्वार्टर में 613 करोड़ का रेवेन्यू किया है कंपनी ने, जो कि पिछले क्वार्टर में 488 करोड़ का था। यानी क्वार्टर में रेवेन्यू बहुत अच्छा खासा बढ़ा है। और ईयरली वाइज देखा जाए तो पिछले ईयर में 495 करोड़ का रेवेन्यू किया था, जो कि इस ईयर में 613 करोड़ का किया है। तो बहुत अच्छी तरीके से कंपनी रेवेन्यू कर रही है। एक्सपेंस की बात करें तो 461 करोड़ का एक्सपेंस इस क्वार्टर में हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में 385 करोड़ का था और पिछले ईयर में 362 करोड़ का था। तो कि एक्सपेंस भी देखा जाए तो थोड़ा बहुत बड़ा है कंपनी का। तो अब हम बात करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं इस क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट 113 करोड़ का हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में 78 करोड़ का था कुछ। यानी प्रॉफिट की देखा जाए तो क्वार्टर में बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है। और ईयरली में भी अगर हम देखें तो ईयरली में भी कंपनी ने पिछले ईयर में 100 करोड़ का प्रॉफिट किया था, जो कि इस ईयर में 113 करोड़ का है। तो ईयरली वाइज भी प्रॉफिट हुआ है, थोड़ा अच्छा खासा हुआ है, पर क्वार्टरली में बहुत शानदार प्रॉफिट किया है कंपनी ने। ईपीएस की बात करें तो इस क्वार्टर का ईपीएस 4.12 है, जो कि पिछले क्वार्टर का 2.81 था, यानी 2.81 से 4.12 हो चुका है ईपीएस। बहुत अच्छी बात है ये, जो कि पिछले ईयर में 3.82 था, तो इस करंट ईयर में 4.12 हो चुका है ईपीएस। कंपनी के कुछ हाइलाइट्स अगर आपको देखना है तो आप यहाँ देख सकते हैं, जो कि पिछले तीन महीने में कंपनी ने 48 न्यू स्टोर्स खोले हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। कंपनी अपना बिजनेस और एक्सपेंड कर रही है और नौ मंथ में देखोगे तो 96 न्यू स्टोर्स खुले हैं कंपनी के। प्रॉफिट भी बहुत अच्छा हुआ है, रेवेन्यू भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो मेरे ख्याल से कंपनी तो बहुत अच्छी है वैसे। बाकी अगर आपको इसको ख़रीदना है तो आप ज़रूर ख़रीदिए। अगर आप इसमें कोई सेलिंग दिखे तो इसमें बाय ऑन डिप ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले रिजल्ट के साथ अगली वीडियो में। थैंक यू एंड वीडियोस को प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब तो कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।